मॉर्निंग स्टूडेंट्स, मेरा नाम है वैभव और आज हम पढ़ेंगे कक्षा 11 केमिस्ट्री का चैप्टर 3 तत्वों का वर्गीकरण एवं गुणधर्मों में आवर्तिता। हम इसका पार्ट 16 पढ़ेंगे आज। अभी तक हम पंद्रहवा भाग पर पंद्रह भाग पर दृष्टि डाल चुके हैं, आज हम सोलहवें भाग पर दृष्टि डालेंगे। ठीक है, तो चलिए बिना किसी देरी के शुरू करते हैं। हम्म, तो आज हम पढ़ेंगे रासायनिक गुणधर्मों में आवर्त प्रवृत्ति। उस उसके बाद मतलब उसी में हम संयोजकता में आवर्तिता या ऑक्सीकरण अवस्थाएँ ये क्या होती हैं इस पे भी चर्चा करेंगे। और ये आपकी पुस्तक में 3.7.2 पर दिए हुए हैं, तो अवश्य इसे देख लीजिएगा। ठीक है, तो चलिए। हम्म, रासायनिक गुणधर्मों में आवर्त प्रवृत्ति। तत्वों के रासायनिक गुणधर्म में बहुत सारी प्रवृत्तियाँ जैसे कि विकिरण संबंध, जिसे हम डायगोनल रिलेशनशिप बोलते हैं, अक्रिय युग्म प्रभाव है ना, अक्रिय युग्म प्रभाव जिसे हम इनर्ट पेयर इफेक्ट बोलते हैं, लेंथेनॉइड संकोचन प्रभाव जिसे हम इफेक्ट ऑफ लेंथेनॉइड कॉन्ट्रैक्शन बोलते हैं, इत्यादि पर चर्चा हम आगामी एक अंकों पे करेंगे। इस भाग में तत्वों की संयोजकता में आवर्तता एवं दूसरे आवर्त में असामान्य गुणधर्मों का अध्ययन हम करेंगे। ठीक है, तो चलिए सबसे पहले हम देखेंगे संयोजकता में आवर्तता या ऑक्सीकरण अवस्थाएँ। ठीक है, संयोजकता नाम से ही पता है, वैलेंसी की या फिर ऑक्सीकरण अवस्थाएँ, ऑक्सीडेशन स्टेट्स की हम बात कर रहे हैं। ये क्या होता है कि जब कोई दो तत्व है ना, जब कोई दो तत्व, परमाणु कितने भी हो सकते हैं, मतलब कितने भी नहीं लेकिन हो सकते हैं, वो उनकी ऑक्सीकरण अवस्था पे निर्भर करता है। लेकिन जब कोई दो तत्व, हम दो मान के चलते हैं, जब कोई दो तत्व आपस में कोई आबंध बनाते हैं वो तो वो कुछ इलेक्ट्रॉन जो होते हैं या तो देते हैं या लेते हैं, है ना। तो इसे, इस पूरे इसको हम मतलब वो कितने इलेक्ट्रॉन दे सकता है या ले सकता है, इसे हम उनकी संयोजकता बोलते हैं और भी हम इसे ऑक्सीकरण अवस्था के नाम से निरूपित करते हैं। संयोजकता तत्व का महत्वपूर्ण गुणधर्म है। इस तत्व के इलेक्ट्रॉनिक विन्यास के आधार पर समझा जा सकता है। जो संयोजकता होती है वो तत्व के इलेक्ट्रॉनिक विन्यास के आधार पर ही होती है। निरूपक तत्वों जिसे हम, जिन्हें हम रिप्रेजेंटेटिव एलिमेंट्स के नाम से जानते हैं, कि संयोजकता सामान्यता, सामान्यता है ना, हमेशा नहीं, सामान्यता, कुछ अपवाद भी हो सकते हैं, उस तत्व के बाह्यतम कोश में उपस्थित इलेक्ट्रॉनों की संख्या के बराबर होती है। जो जो निरूपक तत्व है, जिन्हें हम रिप्रेजेंटेटिव एलिमेंट्स के नाम से जानते हैं, उनमें जो तत्व होते हैं, उनमें जो तत्व के परमाणु हैं, उनमें जो अंतिम, जो अंतिम जो मतलब जो बाह्यतम कोश है उसमें जितने इलेक्ट्रॉन उपस्थित होते हैं वह उनकी संयोजकता या ऑक्सीकरण अवस्था होती है। ठीक है, ये ये सामान्यतः आवश्यक नहीं है, लेकिन अगर वो 4 से ऊपर है, है ना, तो हम 8 से उन्हें घटा देंगे तो जितने आएगा वह उनकी ऑक्सीकरण अवस्था। जैसे अगर मान लीजिए उसके अंतिम कोश में, जो बाह्यतम कोश है, उसमें दो इलेक्ट्रॉन है तो दो होगी उसकी संयोजकता। लेकिन अगर पाँच इलेक्ट्रॉन है तो हम आठ में से पाँच को घटा देंगे तो आठ में से पाँच घटाए तीन, तो उसकी इलेक्ट्रॉन ओ ऑक्सीकरण अवस्था या संयोजकता कितनी है? तीन है, ठीक है। आठ की संख्या में से बहत्तर इलेक्ट्रॉनों की संख्या घटाने पर जो संख्या प्राप्त होती है वही उस तत्व की संयोजकता कहलाती है। संयोजकता के स्थान पर अब ऑक्सीकरण अवस्था पद का प्रयोग होता है, ठीक है। चलो, ऐसे दो यौगिकों पर विचार करते हैं जिनमें ऑक्सीजन है, ठीक है, OF2 और Na2। अब इन यौगिकों को जो हम देखेंगे OF2 और Na2, तो इनमें हमारे पास दो तत्व, OF2 में दो तत्व हैं और Na2O में भी हमारे पास दो तत्व हैं, लेकिन परमाणु कितने हैं? तीन है। OF2 में दो परमाणु फ्लोरीन के और एक ऑक्सीजन का, ऐसे Na, Na2O में दो परमाणु सोडियम के और एक ऑक्सीजन का। इन यौगिकों में तीन दो तत्व शामिल हैं जिनकी विद्युत ऋणात्मकता का क्रम कुछ इस प्रकार से है। सबसे ज्यादा जो विद्युत ऋणात्मकता है हमें पता है पूरी आवर्त सारणी में फ्लोरीन की होती है, फिर ऑक्सीजन की होगी, क्यों? क्योंकि वो वर्ग सोलह में है, है ना, और फिर होगी सोडियम की, क्योंकि वो आवर्त सारणी में काफी बाईं बाईं ओर होता है, है ना। तो इसमें अगर हम इन तीन तत्वों में देखें तो सबसे अधिक विद्युत ऋणात्मकता फ्लोरीन की, फिर ऑक्सीजन की और फिर सोडियम की। फ्लोरीन की जो बाह्यतम जो इलेक्ट्रॉनिक विन्यास है, बाह्यतम इलेक्ट्रॉनिक विन्यास वह कितना है? Two S two two P five है, है ना। जो अंतिम मतलब ऐसे होता है ना one S two two S two से हम अंत तक जाते हैं, तो अंत में जो बाह्यतम इलेक्ट्रॉनिक विन्यास है वो कितना है? Two S two two P five है, ठीक है, किसका? फ्लोरीन का। अगर हम ऑक्सीजन का देखें तो कितना है? Two S two two P four है। इसका प्रत्येक परमाणु ओ एफ टू में फ्लोरीन का प्रत्येक परमाणु में ऑक्सीजन ने एक इलेक्ट्रॉन के साथ संयोजन कर, संयोजन करता है, ठीक है। मतलब दो फ्लोरीन के हैं परमाणु और एक है ऑक्सीजन के, तो ऑक्सीजन दोनों फ्लोरीन के परमाणुओं के साथ संयोजन करता है। फ्लोरीन की ऑक्सीकरण अवस्था यहाँ पे माइनस एक होगी, क्यों? क्योंकि फ्लोरीन का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास कितना है? Two S two two P five है, और उसकी विद्युत ऋणात्मकता भी इनमें सबसे ज्यादा है, है ना। तो उसे एक सिर्फ उसे टू पी सिक्स में पूरा भर जाएगा, है ना, पी कक्षक पूरा भर जाएगा, तो उसे सिर्फ एक इलेक्ट्रॉन चाहिए और जो उसका पी कक्षक है वो भर जाएगा, इसलिए उसकी जो ऑक्सीकरण अवस्था है वो क्या है? माइनस एक है, क्योंकि उसे एक इलेक्ट्रॉन लेना है, ठीक है। और यहाँ पे जब हम ऑक्सीजन को देखेंगे तो उसकी जो ऑक्सीकरण अवस्था होगी वो प्लस दो होगी, क्योंकि इस अणु में दो फ्लोरीन परमाणु है। ऑक्सीजन का बाह्यतम इलेक्ट्रॉनिक विन्यास कितना है? Two S two two P four होता है। यह फ्लोरीन परमाणु साथ दो इलेक्ट्रॉनों का संयोजन करता है, तो ऑक्सीजन करेगा दो इलेक्ट्रॉनों के साथ संयोजन, किसका? और फ्लोरीन एक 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 इलेक्ट्रॉन के साथ, ठीक है। इतना समझ आ गया? चलो, इसलिए इसकी ऑक्सीकरण अवस्था कितनी होगी? प्लस दो होगी इसकी ऑक्सीजन की। अब Na2O अणु में, अब हम अभी हम OF2 की बात कर रहे थे, अब हम Na2O की करेंगे। Na2O अणु में ऑक्सीजन परमाणु अधिक विद्युत ऋणात्मक होने के कारण इलेक्ट्रॉन ग्रहण करता है। ठीक है, यहाँ पे जब ओ एफ टू था तो इसमें अधिक विद्युत ऋणात्मकता किसकी थी? फ्लोरीन की थी, इसलिए जो जो इलेक्ट्रॉन थे वो ग्रहण किसने किए? फ्लोरीन ने किए। लेकिन एन ए टू ओ में जब हम देखेंगे तो यहाँ जो सबसे ज्यादा विद्युत ऋणात्मक है वो क्या है? ऑक्सीजन है, है ना, सोडियम की इससे कम होती है। तो यहाँ पे जो इलेक्ट्रॉन ग्रहण करेगा वो क्या करे, कौन करेगा? ऑक्सीजन करेगा। तथा प्रत्येक सोडियम परमाणु एक इलेक्ट्रॉन देता है, है ना, और सोडियम एक इलेक्ट्रॉन दे भी सकता है। क्यों? क्योंकि ये वर्ग एक में है और वर्ग एक में अगर हम सोडियम का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास देखें तो क्या होगा? One S two, two S two, two P six और थ्री एस वन, यही होगा ना। तो इसे एल एक इलेक्ट्रॉन जैसे ही देगा तो ये भी नियॉन की जैसी इलेक्ट्रॉनिक विन्यास मिल जाएगी, मतलब पालेगा, है ना, जिसकी वजह से ज्यादा स्थिर हो जाएगा। तो यहाँ पे सोडियम एक इलेक्ट्रॉन देगा और ऑक्सीजन दो इलेक्ट्रॉन लेगा, क्योंकि सोडियम एक ही देगा तो इसलिए हम यहाँ दो सोडियम ले रहे हैं, तो एन ए टू ओ है, इसलिए दो सोडियम के परमाणु हो और एक ऑक्सीजन का परमाणु हो। तो सोडियम, हर एक सोडियम एक एक पर इलेक्ट्रॉन देगा और ऑक्सीजन उन दोनों इलेक्ट्रॉनों को ले लेगा। अतः ऑक्सीजन यहाँ पे ऑक्सीकरण अवस्था माइनस दो को दर्शाता है। दूसरी ओर सोडियम, जिसका महत्तम इलेक्ट्रॉनिक विन्यास थ्री एस वन है, एक इलेक्ट्रॉन ऑक्सीजन को देता है और इस प्रकार इसकी ऑक्सीकरण अवस्था प्लस एक हो जाती है, है ना। इलेक्ट्रॉन ऋणात्मकता का ध्यान रखते हुए एक विशेष यौगिक में तत्वों के किसी परमाणु द्वारा अन्य परमाणु के आवेश की संख्या ग्रहण करने को उसकी ऑक्सीकरण अवस्था कहते हैं। ठीक है, किसे? इलेक्ट्रॉनिक ऋणात्मकता जो है उसको ध्यान रखते हुए एक विशेष यौगिक में तत्व के किसी परमाणु द्वारा अन्य परमाणु के आवेश की संख्या ग्रहण करने को उसकी ऑक्सीकरण अवस्था कहते हैं। ठीक है, समझ आ गया? तो चलो, हाइड्राइड तथा ऑक्साइड में तत्वों की संयोजकता की आवर्त प्रवृत्ति, जिसे हम पीरियोडिक ट्रेंड बोलते हैं, को सारणी 3.9 में दर्शाया गया है। अभी हम देखेंगे उसे। तत्वों के रासायनिक व्यवहार में इस तरह की आवर्त प्रकृतियों को इस पुस्तक में अन्य भी, अन्य, बाद में भी हमने उस पर चर्चा की गई है। बहुत से तत्व ऐसे भी हैं जो परिवर्ती संयोजकता या फिर वेरिएबल वैलेंसी दर्शाते हैं। जैसे कि अगर हम एक्टिनॉइड्स की बात करें तो एक्टिनॉइड्स का एक गुण ही है, क्या? जो परिवर्तित संयोजकता है वह एक्टिनॉइड्स का एक गुण है। परिवर्तित संयोजकता संक्रमण तत्वों एवं एक्टिनॉइड तत्वों का एक विशेष अभिलक्षण है। इसका अध्ययन अभी हम बाद में करेंगे। ठीक है, इतना समझ आ गया तो हम आगे चलते हैं। ठीक है, उदाहरण नंबर 3.8, आवर्त सारणी का उपयोग करते हुए निम्नलिखित युग्मों वाले तत्वों के संयोग से बने यौगिकों के अणुसूत्र की प्रागुक्ति कीजिए। हमें क्या करना है? आवर्त सारणी का उपयोग करके, पीरियोडिक टेबल का उपयोग करके ये कुछ हमें युग्म बताए जा रहे हैं, है ना। मतलब सिलिकॉन एंड ब्रोमीन है, जैसे एल्यूमिनियम और सल्फर है, तो हमें बताना है कि किस अणुसूत्र में होंगे, है ना। तो हमें इनकी प्रेडिक्शन या फिर प्रागुक्ति करनी है। तो क्या है सिलिकॉन एवं ब्रोमीन। तो सिलिकॉन और ब्रोमीन के बीच में क्या अणुसूत्र बनेगा, हमें इसकी प्रागुक्ति करती है, करनी है। उसके बाद खा है एल्यूमिनियम तथा सल्फर, कि एल्यूमिनियम और सल्फर इन दोनों तत्वों के मतलब जो परमाणु होंगे उनके बीच में क्या अणुसूत्र बनेगा, हमें ये बताना है, ठीक है। तो चलिए सबसे पहले हम सिलिकॉन एवं ब्रोमीन के बारे में देखते हैं। सिलिकॉन आवर्त सारणी के चौदहवें वर्ग का तत्व है, है ना। सिलिकॉन क्या है, आवर्त सारणी के चौदहवें वर्ग का तत्व है। तो इसकी संयोजकता चार होगी। क्यों? क्योंकि ये चौदहवें वर्ग का है, तो हमें पता है अगर चौदहवें वर्ग का तत्व है तो जो इसका अंतिम इलेक्ट्रॉनिक विन्यास होगा, मतलब जो इलेक्ट्रॉनिक विन्यास होगा तो उसमें जो अंतिम कोश होगा उसमें इसके चार तत्व, चार परमाणु, चार इलेक्ट्रॉन होंगे। इस वजह से इसकी जो संयोजकता है वो क्या है, चार है। और अगर हम ब्रोमीन की बात करें तो ब्रोमीन हमें पता है वर्ग सत्रह में आता है, है ना, फ्लोरीन, क्लोरीन, फिर ब्रोमीन। तो जो ब्रोमीन है वो सत्रहवें वर्ग में आता है, इसलिए हेलोजन परिवार का है, इसलिए जो उसकी संयोजकता है वो एक होगी। ये हम ऐसे भी देख सकते हैं कि एक इलेक्ट्रॉन लेकर वो उत्कृष्ट गैस में की इलेक्ट्रॉनिक विन्यास पा सकता है, इसलिए जो उसकी संयोजकता है वो एक है, है ना, क्योंकि उसके जो अंतिम कोश है, जो बहत्तम कोश है, उसमें सात इलेक्ट्रॉन होंगे, है ना। और अगर सात इलेक्ट्रॉन है तो उसे बस एक इलेक्ट्रॉन चाहिए और वो अपने उत्कृष्ट गैस की इलेक्ट्रॉनिक विन्यास पालेगा, है ना। और ये हमने पढ़ा है कि अगर अंत में सात इलेक्ट्रॉन हो तो हम उसे आठ में से सात, सात को हम आठ से घटाएँगे, तो आठ में से सात घटाए तो कितना, एक आया, तो उसकी संयोजकता कितनी हुई, एक हुई। अतः यौगिक का अणुसूत्र S I B R four होगा। कैसे हुआ, देखो सिलिकॉन जो है उसकी संयोजकता चार है, है ना, तो मतलब या तो वो चार, परमा, चार इलेक्ट्रॉन देगा या चार इलेक्ट्रॉन लेगा, तभी स्टेबल या स्थायी हो पाएगा, है ना। लेकिन जो ब्रोमीन है उसे सिर्फ एक इलेक्ट्रॉन चाहिए, है ना, तो ब्रोमीन को क्या है, सिर्फ एक इलेक्ट्रॉन चाहिए, तो एक इलेक्ट्रॉन चाहिए तो हम सिलिकॉन से चार इलेक्ट्रॉन ले लेंगे, है ना, ये करेंगे तो एक होगा सिलिकॉन, और क्योंकि सिलिकॉन से हमें चार इलेक्ट्रॉन लेने हैं तो ब्रोमीन कितने होने पड़ेंगे, चार, क्योंकि एक ब्रोमीन एक इलेक्ट्रॉन लेगा, तो चार ब्रोमीन और एक सिलिकॉन, तो इसका अणुसूत्र क्या होगा, S I B R four होगा, ठीक है। ऐसे ही अब हम एल्यूमिनियम तथा सल्फर का देखेंगे, तो एल्यूमिनियम जो है वह आवर्त सारणी में तेरहवें वर्ग, तेरहवें वर्ग का तत्व है, है ना। आवर्त सारणी में तेरहवें वर्ग का तत्व क्या है, एल्यूमिनियम है, जिसकी संयोजकता तीन होती है। उसके जो बहत्तर कोश है उसमें जो इलेक्ट्रॉन है वो कितने होते हैं, तीन, इसलिए जो एल्यूमिनियम है उसकी संयोजकता कितनी होगी, तीन होगी। और अगर हम सल्फर को देखें तो सल्फर किसमें, हमें पता है सोलहवें, सोलहवें वर्ग में आता है, है ना, ऑक्सीजन सल्फर, है ना, फिर सेलेनियम, टेल्यूरियम, ऐसे वर्ग सोलह होता है, उसमें सल्फर वर्ग सोलह में, तो सल्फर सोलहवें वर्ग का तत्व है जिसकी संयोजकता दो है, क्योंकि अगर कोई तत्व वर्ग सोलह का है तो अब उसे बस दो इलेक्ट्रॉन और चाहिए और वो उत्कृष्ट गैस की इलेक्ट्रॉनिक विन्यास पालेगा, है ना। तो जो सल्फर है जो सल्फर है उसकी संयोजकता कितनी होगी? दो होगी। अतः एल्यूमिनियम तथा सल्फर से बने यौगिक का अणुसूत्र A L two S three होगा। कैसे? देखो, सल्फर को दो इलेक्ट्रॉन चाहिए, है ना, सल्फर को कितने? दो इलेक्ट्रॉन चाहिए। देखो सल्फर को चाहिए दो इलेक्ट्रॉन, है ना, दो ही चाहिए, और एल्यूमिनियम के पास कितने हैं? तीन है। तो एक सल्फर तीन तो नहीं ले सकता, है ना, तो हम तीन सल्फर लेंगे और दो एल्यूमिनियम लेंगे, तो तीन सल्फर को मिला के छह इलेक्ट्रॉन चाहिए पड़ेंगे और दो एल्यूमिनियम परमाणु को मिला के छह इलेक्ट्रॉन देने पड़ेंगे, है ना। इसलिए जो अणुसूत्र है वो क्या हो जाएगा? A L two S three हो जाएगा। तो सिलिकॉन और ब्रोम और ब्रोमीन के बीच में S I B R four और एल्यूमिनियम तथा सल्फर के बीच में A L two S three, ठीक है। इतना समझ आ गया? तो हम आज के लिए इतना ही रखते हैं। आज हमने क्या पढ़ा? आज हमने रासायनिक गुणधर्मों में आवर्त प्रवृत्ति, जो कि आपकी पुस्तक में 3.7.2 पर दी हुई है, इस पे चर्चा की। उसमें हमने संयोजकता में आवर्तता या ऑक्सीकरण अवस्थाएं क्या होती हैं, इस पे चर्चा की और इसे हमने अच्छे से समझा। बाकी अगले भाग में हम द्वितीय आवर्त के तत्वों के गुणधर्मों में असंगता, जो द्वितीय आवर्त के तत्व हैं उनके जो गुणधर्मों में असंगतता है उस पर चर्चा करेंगे, ठीक है। तो मिलते हैं अगले भाग में। धन्यवाद, थैंक यू.